नमस्कार एसी इंभारत के इस बॉलेटिन में आपका स्वागत हैं मैं हूँ अविशेक आईए बढ़ते हैं खबरों की और खंडवा में गंगोर पर्व बड़ी ही धूमधाम से बनाया चरखा है शेहर के ब्रहमनपुरी, बजरंग चोक, हाट केश और वाट पढ़ावा में माता की बाड़ी खोली गई और माता के रत को घर लाया गया बाड़ी स्थलों से शुभायात्रा के रूप में शधालुजवारे अपने घर सजाकर लेकर पहुंचे रात में भजन, रत्य और जागरन किया जाएगा, बधवार को गंगोर पर्व का समापन होगा इस दिन कई परिवारों द्वारा भंडारे का एजन भी किया जाएगा पूरे मद्वर्देश सही च्छतरपूर जिले में सुमवार से गेहूं उपारजन केंदरों पर खरीदी शुरू कर दी गई इसके लिए प्रदेश भर में 4663 केंदर बनाए गए च्छतरपूर जिले में 112 केंदर बनाए गए हैं सितरा चना, मसूर और सरसो की खरीदी के लिए 34 केंदर अलग से बनाए गए उपारजन से पहले पंजिगत किसान की पातरता की जाच नोडल अधिकारी करेंगे हाला की अधिकारीयों की माने तो यहां बहुत ही कम संख्या में किसान अपना पंजियन करवा रहे हैं उनका कहना था कि इस बार किसान गेहुका समर्थन मुल्य कम होने के कारण भी पंजियन करवाने नहीं आ रहे इंडौरी के एक किशोरी महला सित एक घर की दूसरी मंजिल पर आग लगई फिलहाल आग लगने का कारण अग्या थे आग लगने के सूचना इस्थानी लोगों ने नगर परिश्द को दी सूचना पर मौके पर पहांची दमकल विभाग की टीम ने आग पर काबू पाया बताया गया जिस वक्त आग लगी उस दौरान घर पर कोई नहीं था राजगर की ब्यावरा पुलस ने लूट के मामले में फरार दो आरोपियों को गरफतार कर लिया फिलहाल आरोपियों से पूछता जारी है दरसल रविभाग को ब्यावरा गुना हाईवे रोड पर दो अग्याद बदमाश ड्राइवर से मार पीट कर आईशर गाड़ी और मॉबाइल लूट कर फरार हो गए थे जिनने ब्यावरा पुलस ने अमरगड रोड से घेरा बंदी कर गरफतार कर लिया अगामी त्योहारों को देखते हुए पुलस ने अपनी कमर खसली जिसके शल्ते पुलस ने अपनी सक्ती बढ़ा दी के कारण सुरक्षा की दृष्टी से पुलस प्रशासंद वरा फ्लाग मार्च निकाला गया वही कहा कि त्योहारों को देखते हुए अपराधिक तत्वों को चन्हित करने का कारी की आज रहा है और हाल ही मैं जगनी मामलों में जेल से छूट कर आए लोगों पर नजर रखे जा रही है और इस बार पिछले जो जिलाबदर और एनेसे की जो कारवाई होती है वो हम रिकॉर्ड तोड कर रहे है पिछले पूरे साल में जो हमने कारवाई हैं जो संख्यात्मक की थी है पिछले दस साल के जितने भी हाई है जिलाबदर रहे है वो हमने पिछले तीन महिने के अंदर इस साल किये हैं कि युष्जाज की उसना का उस्टी इस्टी आपके विप्टी के पास रहां राप मांधे वेल्ट किया हो पाया विप्टी में पही उस्मांगे से फिसनां लिगए एक पुलिस नो उसके बादा रहा है कि कम्रे कर दोब आए हैं कि का उसका दोस्तुरी जबहाने जटना गए देश में बढ़ती महंगाई के विरोध में आज कॉंग्रस ने जनपत पंचायत विजबपूर के सामने टैंट लगा करीब पांच घंटे विरोध प्रदेशन कर स्टीम को ग्यापन सौपा मदप्रदेश कॉंग्रेस के कारेकारिया देक्ष राम निवास रावत के देक्षता में प्रदेशन किया गया रसोई गैस पेट्रूल डीजल को आगे लेकर कॉंग्रेशियों ने कहा हम चाहते हैं महाई महारत और उसी के तहर बड़ती ही महाई, बड़ती ही विरुजगारी और बिज़ी के बिलों को लेकर के आज हमने किया है और आई इसकाब यह दर्माद किया देगा बुरहनपुर के कोदवाली थाना शेत्रे के सित एक आटो पार्ट्स के गोडाउन में अचाना काग लग गई, मौके पर पहांची दमकल विभाग की टीम ने आग पर काबू पाया गर्मी के मौसम के चलते लगातार आग लगनी के घटनाय सामने आ रही है, सीके चलते बुरहन पुरिसेते एक आटो पार्ट्स गोडाउन में आग लग गई, घनी मत रही कोई बड़ा हाथसा नहीं हुआ, मौके पर पहांची दमकल विभाग की गाड़ियों ने दो घंटे चंख्या में महिलाओं ने अपने पती के साथ माता की बाड़ियों में पहुंचकर पूजा अर्चनाकर परिवार की सुख समृधी की कामना की, जिसके बाद शधालू रत सजाकर ढोल डमाके के साथ माता की बाड़ी में पहुंचे और माता की जवारों को रत में विराजित पकड़ा पकड़ा गया रोपी कपड़ा कारोबारी बताया गया पुलिस को मुख्बर इस सूचना मेली थी की सिटी सैंटर शेत्र के गुलमोहर सिटी के फ्लैट में आई पिल मैच पर सटा चल रहा है सूचना पर पुलिस टीम नच्छापामार कारिवाई करते हुए हर श्मो जब पर शुचना मेली थी कि एक फ्लैट में एक विए उनलाइन कर्क्तर चला रहा है तो इस सुचना पर टीय उनिवर्सटी और एसाइज तामर और अन्य टीम विए को चुछल के लिए टीम बनाई जाकर वहां पर उसको वेरिफाई करने के लिए बजा लिए लिए बजा जब जब उसको जब आएड को चेक किया गया इसके पास उसके पांच जब तुई और सक दो लिए और उसके पास पास मोवाइल जब तुई है और दो लाग पिच्छा ज़ा रुपर जब तुई हैं उसके और एक बिली एं जो की जिसमें की कई कस्टमर्स जो से जुड़े हुए हैं जिनको वो खिलाता है उनका पूरे लिखा जुका है इसके लावब भी नोबाइल में काफी ऐसे एविडेंसिग मिले हैं जिससे है इस पस्टेक के वह अलगातार ओंलाइन के सक्टर लंबी समय से खिला रहा है जननायक टांटिया मामा की जैनती पर विधायक राम दागोरे के नितरुत में पंधाना है स्कूल ग्राउंड से हजारों की तादाद में समाजनों द्वारा रैली निकाली कई इस मौके पर सभी समाजनों की उपलसिते में विधायक राम दागोरे ने जन्य नायक टांटिया मामा के जीवन पर प्रकाश डालते हुए कहा कि टांटिया मामा हमारे ही नहीं सभी समाज के हित्में काम करते थे साथी तांटीया Bama के वंशच परिवार के सदस्यों के पेंशन को एक हजार बढ़ा कर तीन हजार महिना किया पेंशन बढ़ाने पर तांटीया Bama की वंशच सोनाबाई ने विधायक का आभार मान कर मुख्यमंतरी शिवर्श सिंङ को धनिवाद प्रेशित किया और सब्सक्राइब करेंगे जो भी मिधर्मी इसा प्रियास करेगा उसको छोड़ेंगे नहीं उसको सलाखों के पीछे बेजेंगे और लोग जहाद और नर्मात्राइब को लेकर के हम लोग एक जन्जाजुकता अभियान भी चलाने वाले हैं हमारे लिए पहले एक हजार पे पेलसर करें आप इन हजार पे पेलसर का उन्हें बोला है और हमारे बच्चों को अच्छा देवास मिलता है माखनलाल चत्रुवदी की जहनती के मौके पर श्रम जीवी पत्रकार संगठन द्वारा खंडवा में कारिकरम आयजित किया गया एक पुष्प दादा के नाम नामक का रिक्रम में पंडित माखनलाल चत्रुवेदी की प्रतिमा का दूद से अभिशेक कर प्रतिमा पर माल्यारपन किया गया श्रम जीवी पत्रकार संग के जला ध्यक्ष मनिश गुपता ने बताया कि पंडित माखलाल चत्रुविदी के नाम पर जिले में गौर दिवस मनाया जाना चाहिए प्रहटी तहसील के ग्राम आवली घाट में आदिवासी गौन समाज के तत्वाधान में सुमवार को आवली घाट पर चंदर सिंग वनको की स्मृती में बड़ा देव की मूर्ती स्थापित की गई कारिक्रम के दुरान मा नर्बदा के तर्ट से चल समहरो निकाला गया समिती अध्यक्ष अभिनेश वनको ने कहा गौन समाच की भाषा धर्म संस्कृती को जीवन्त रखने के लिए आगे भी समाजिक कारिक्रमों का आयजन जारी रहेगा जिसको हमारे परम सकती बड़ा देव है उसकी स्थापना भी होनी चाहिए क्योंकि इसके बिना हमारा कोई भी कारी संपन नहीं है तो उनकी अनुमती लेकर साहिड में एक चबूतर बनाये गायरो महाँ पर हमारे प्राकरतिक सकती बड़ा देव की स्थापना की गई पूर्व मंत्री सतींद्र पाठक की जयन्ती के मौके पर विजय राखावगर विधायक संजे पाठक अपने पिताजी की स्परती में कटनी जला अस्पिताल परिसर में करोडों की लागत से तीन मंजला सर्वस विधायक अस्पिताल का निर्मान कर सरकार को दान में देंगे आपको बता दें कि मुख्यमंदरी शिवरा सिंग चुहां साथ अप्रेल को कटनी आगमन के दुरान जला अस्पिताल में निर्मित होने वाले तीन मंजला अस्पिताल का भूमी पूजन करेंगे जिला चिकेश साले परिसर के अंदर जो एक बहुत पुराना भवन बना हुआ है लगबग साथ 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 पुराना भवन उस भवन को तोड़कर वहां पे नया भवन चिकेश सा भवन बनाके और राजशासान को समर्पित किया जाएगा उसके भूमी पूजन के लिए माननी पुआ रहे हैं प्रोक्त भवन जो है उसमें डालेसे सेंटर रहेगा एक्स रहेगा सोनोग्राफिक वारा रहेगा पूरे लैब रहेगी ब्लेड बैंक रहेगा करीब 20-25 प्राविट वार्ड रहेंगे डॉक्टर्स चैंबर रहेंगे डॉक्टर्स कॉन्फरेंस रूम रहे और पूर्ण करके कंप्लीट करके और राजशासन को समर्पित किया जाएगा बुलिटिन में फिलाल इतना ही तमाम ताज़ात ररीन अपडेट के लिए बने रहे हमें साथ देखते रहें एसी एन भारत नमस्कार